बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, बोलो श्री सदगुरु महाराज की। जीती फौज सिरे संसार की, कारज कारण विस्तार, तहाँ तमाशा देख के फेर के किया विचार, फेर के किया विचार। दाऊद पांडे की हवेली में। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। प्राणाधार आत्म संबंधी सुंदर साथ जी, कल की चर्चा में हमने सुना निजानंद संप्रदाय की पद्धति में कि हमारा शास्त्र कौन सा है। पुराणों के अंदर गिनती आते हुए भी भागवत को शास्त्र क्यों कहा है? क्या भागवत जागृत बुद्धि का ज्ञान है? और हमारा धाम कौन सा है, घर कौन सा है? हमारे संप्रदाय का नाम निजानंद कहा गया है, तो वहाँ निज क्या है और आनंद क्या है? इन सभी प्रश्नों को जो श्री जी ने जवाब दिया उसके विषय में सुना। और फिर उस कुंभ के महाकुंभ के मेले में 1735 में कौन-कौन सी दो बाहरी लक्षण दिखे उसके विषय में भी सुना। अब आगे महामती श्री लालदास जी कह रहे हैं कि हरिद्वार का कुंभ का मेला समाप्त करके श्री जी साहेब पुनः दिल्ली को लौटे, जहां दाऊद पांडे की हवेली में उन्होंने सुंदर साथ को छोड़ा था, क्योंकि सभी सुंदर साथ को लेकर नहीं गए थे। जितनी महिला सुंदर साथ थी, जितने बुजुर्ग सुंदर साथ थे या छोटे-छोटे बच्चे थे, उन सबको उन्होंने दिल्ली में ही छोड़ा था। अब उनसे जाकर के वापस मिलते हैं कुंभ के मेले के बाद। उस समय जो 1735 का समय है, इन समय खिजमत में रहता था गरीबदास, खान सामा दीवान का कहिया कलाम खास। गरीबदास जी एक सुंदर साथ हैं जिनको प्रबंधन का कार्य सौंपा गया था, मैनेजमेंट का। और उस समय प्रबंधन कार्य करने वाले व्यक्ति के लिए विशेष रूप से खान सामा शब्द का प्रयोग होता था। अब ये प्रबंधन कार्य क्यों? क्योंकि सूरत से जब चले हैं तब 500 सुंदर साथ की संख्या है। सिद्धपुर मेरता होते हुए जब दिल्ली पहुंचे हैं संख्या और भी ज़्यादा हुई है। अब हम जब 5-7 लोगों के परिवार में रहते हैं तब भी यदि महीने का कोई व्यक्ति पचास-साठ हजार रुपए भी कमा रहा है या लाख रुपए भी कमा रहा है तो उसे मैनेज करना पड़ता है। केवल कमाना पर्याप्त नहीं होता है। जितना कमाया जा रहा है उसको किस तरह से व्यवस्थित किया जाए कि बच्चों की पढ़ाई का खर्च भी निकले, घर का बाकी खर्च भी चल जाए और कोई निश्चित हिस्सा उसका किस तरह से सेविंग किया जाए, तो इतना काम हर व्यक्ति अपने अपने घर में करता है या सोचता है। अब जहां 5-7 लोगों के परिवार में मैनेज करने में समस्या आती है और वहीं यदि संयुक्त परिवार हो, जॉइंट फैमिली हो, तब तो बात और भी समस्या वाली हो जाती है, क्योंकि वहाँ अब संख्या बढ़ गई है, हो सकता है कि रिसोर्सेस कम हो। जो अर्थशास्त्र में डिमांड और सप्लाई का रूल है, हो सकता है कि वहाँ पर वो नियम समस्या दे कि मांग ज़्यादा हो रही है और आपूर्ति कम हो रही है, ऐसे में किस तरह से मैनेज किया जाए। जब सोचे कि 10-12 लोगों के परिवार में ऐसी समस्या आ सकती है, तो वहाँ सूरत से ही 500 की संख्या निकली है, दिल्ली पहुँचते पहुँचते तो संख्या और भी बड़ी है, हो सकता है 1000 के आसपास तो हो ही गए हों। तो इतने सुंदर साथ के लिए सारी चीज़ों की व्यवस्था करना इतना आसान नहीं था। इसीलिए किसी एक व्यक्ति को विभाग का अध्यक्ष बनाना आवश्यक था, इसलिए वो सेवा दी गई थी गरीबदास जी को। और बाद में कुछ समय के पश्चात ये सेवा आई थी लालदास जी के पास। एह लालदास को हुआ था हुक्म। लालदास जी को इसलिए हुक्म हुआ क्योंकि उनके पास अनुभव था। अनुभव कैसा? क्योंकि हमने कई बार सुना है, वैसे तो इस बीतक में या दूसरी बीतकों में भी अब तक तो मुझे लिखित रूप में प्रमाण नहीं मिला है कि उनके निन्यानबे जहाज ही थे, फिर भी व्यापारी तो थे वो, तो व्यापार का उनका अनुभव था। उसमें मैनेजमेंट आवश्यक ही होता है, अनिवार्य ही होता है। आजकल लोगों को डिग्री की आवश्यकता पड़ने लगी है ना मैनेजमेंट के लिए। इससे पहले तो लोग अपने अनुभव के आधार पर ही मैनेज किया करते थे, और आज भी बहुत सारे ऐसे अनुभवी लोग हैं जो डिग्रीधारी लोगों से अच्छा मैनेज कर लेते हैं। तो बाद में ये सेवा लालदास जी के पास आई, जिन्होंने आगे पन्ना जी तक और पन्ना जी में भी अपने अंतिम समय तक भी, जब तक पांचवें दिन की लीला चलती रही, बीतक में अष्ट प्रहर की सेवा का प्रसंग आता है, उसके बाद छत्तीस कारखानों का वर्णन आता है। तो उन्होंने इस तरह से ये सारी व्यवस्था को संभाला कि किस तरह से सुंदर साथ के द्वारा आई गई सेवा को सही ढंग से सब तक पहुंचाया जाए, सबकी आवश्यकता पूरी की जाए, जो पहले गरीबदास जी ने और बाद में लालदास जी ने संभाली। बीच बीच में कोई और सुंदर साथ के पास भी ये सेवा गई थी, जिनका वर्णन आगे हम पन्ना जी के प्रसंग में सुनेंगे। अब श्री जी दिल्ली आए हैं। दिल्ली आकर अब उनके मन में एक ही विचार है कि औरंगजेब को संदेश देना है। जो व्यक्ति, और यह व्यक्ति का मतलब मैं सामान्य व्यक्ति की बात नहीं कर रहा, जागनी के क्षेत्र में, अध्यात्म के क्षेत्र में जो व्यक्ति जितना ऊंचा पहुंचा होता है, वह व्यक्ति उतना ही दूसरों के बारे में सोचता है, उसका लक्ष्य उतना ही बड़ा होता है। हम में से जितने भी सुंदर साथ यहाँ बैठ रहे हैं, चर्चा सुन रहे हैं या भविष्य में इंटरनेट के माध्यम से सुनने वाले हैं, हम सबकी सोच, हम सबका विचार, उसका दायरा एक सीमित होता है। कैसे? हमारे पास ज्ञान होगा तो हम सोचेंगे कि हमारे परिवार के सब लोग राज्य को माने तो कितना अच्छा हो। कई बार होता है ना कि परिवार में सब लोग नहीं मान रहे होते हैं, तो हम सोचते हैं कि सब लोग यदि राज्य को माने, सब सुंदर साथ हो जाए तो बहुत अच्छा हो। इससे दायरा थोड़ा और बढ़ता है तो हम अपने अपने गांव के विषय में, अपने अपने मोहल्ले के विषय में सोचते हैं कि ये पूरा मोहल्ला सुंदर साथ का बन जाता।
इससे भी ज़्यादा सोचेंगे तो जैसे मान लीजिए कि आज पंजाब से कुछ सुंदर साथ आए, सोचेंगे पूरे पंजाब में जागनी करनी है। पर जो अध्यात्म के क्षेत्र में जितना ऊपर पहुंचा होता है वो परिवार, मोहल्ला, जिला, राज्य, इन सब से ऊपर होता है। ब्रह्मांड से नीचे की वो बात ही नहीं करता। मुक्त देसी ब्रह्मांड को देख लीजिए या सुख शीतल करूं संसार देख लीजिए, श्री जी के मन में ऐसा नहीं है कि इतने इतने लोगों को जगा देना है या इतने इतने राज्य में तारतम्य वाणी पहुंचानी है। उनका जो क्षेत्र है वो पूरा ब्रह्मांड है। क्यों ऐसा? क्यों ऐसा? इसीलिए हो पाता है, जैसे मान लीजिए कि हम सब किसी शहर में, बाजार में खड़े हैं, रास्ते में, सड़क में। जब हम सड़क पर खड़े होकर के देखते हैं तो आगे पीछे दाएं बाएं हर तरफ अलग-अलग बिल्डिंग्स दिखाई पड़ती हैं। कोई बिल्डिंग एक मंजिल की होगी, कोई दो मंजिल की होगी, कोई चार मंजिल की, कोई दस मंजिल की। हम जब नीचे हैं तो हमें अंतर पता चल रहा है, ये इतना ऊंचा है, ये नीचा है, ये उससे और ऊंचा है। और यदि आप कभी फ्लाइट में बैठे हो तो आपको आइडिया होगा, आप जितना ऊंचा जाएंगे, आप ऊंचाई से जब नीचे की तरफ देखते हैं सब बराबर दिखाई पड़ता है। क्यों? इसी तरह से जो व्यक्ति अध्यात्म के क्षेत्र में भी जो जितना ऊंचा पहुंचा होता है वह सबको बराबर ही देखता है। अब उसके लिए परिवार, मोहल्ला, जिला, राज्य ये सब छोटे हैं। अब वह पूरे विश्व की बात सोचने लगता है। श्री जी के मन में कभी ये नहीं आया कि मुझे इतने इतने क्षेत्र में जागनी करनी, क्षेत्र के बंधन में वो बंधे ही नहीं। उनके मन में है कि पूरे विश्व में जागनी करनी है और उसके लिए श्री देवचंद्र जी ने बताया है कि सकुंडल और सकुमार की जब जागनी होगी तो वो तारतम्य वाणी को बहुत तीव्रता के साथ में दुनिया में फैलाएंगे। इसलिए उनका अभी के लिए लक्ष्य ये है कि किस तरह से सकुंडल और सकुमार तक वाणी पहुंचाई जाए। अब सकुंडल की भी खोज चल रही थी। श्री जी ने जसवंत सिंह जी के पास भी भेजा था गोवर्धन जी को जागनी के लिए कि क्या पता वो सकुंडल हो, क्योंकि इतना तो पता है कि राज परिवार में है, पर कहाँ है अभी मूल स्वरूप के तरफ से वो आदेश नहीं हुआ है। इसी तरह से यहाँ सकुमार की जागनी का विचार करके औरंगजेब को ही सकुमार की आत्मा पहचान कर अब उसके जागनी के लिए प्रयास हो रहा है। तो श्री जी ने विचार किया कि दिल्ली में रहते हुए यदि हमने प्रयास किया क्योंकि शरीयत का कट्टर साम्राज्य है, यदि हमारी बात या हमारा प्रयास उल्टा पड़ गया तो दूसरे सुंदर साथ को कष्ट ना हो। इसलिए जितने भी बुजुर्ग सुंदर साथ थे, महिलाएं थी या बच्चे थे, श्री जी ने सोचा कि इन सबको पहले तो दिल्ली से हटाया जाए। तो दिल्ली से चल कर के पहुंचते हैं अनूप शहर नामक स्थान में। वहां जाकर एक हवेली लिया जाता है और उस हवेली में सब सुंदर साथ को ठहराते हैं। वहाँ एक पाठक रहा करते थे जो अनूप शहर के चौधरी थे। चौधरी एक पद है, जैसे मुखिया कहा जा सकता है, और पाठक वर्तमान हिसाब से, वर्तमान दृष्टि से देखा जाए तो इसको हम उपजाति या सरनेम कह सकते हैं। मैंने कुछ दिन पहले की चर्चा में भी बताया था कि प्राचीन समय में जो चारों वेदों को याद कर लेता था उसको ब्रह्मा कहा जाता था, और जो चारों वेदों को पढ़ा उसको चतुर्वेदी, जिसने तीनों वेद पढ़ा उसको त्रिवेदी, दो वेद पढ़ने वाले को द्विवेदी और एक वेद पढ़ने वाले को सुवेदी या पाठक कहा जाता था। चतुर्वेदी, चतुर्वेदी शब्द अपभ्रंश होकर चौबे कहा जाने लगा, त्रिवेदी शब्द का तिवारी बन गया, द्विवेदी का दुबे बन गया, और जिसने एक वेद पढ़ा हो उसको सुवेदी या फिर पाठक कहा जाने लगा। पहले तो वेद पढ़ने वाले को कहा जाता था, बाद में यही लोगों ने सरनेम अपना अपना बना लिया। आज भले ही कोई चौबे हो, चार वेदों का नाम भी याद नहीं होगा, फिर भी वो चौबे कहलाता है। तो इसी तरह से एक पाठक थे जो श्री जी का दर्शन करने के लिए आए। अध्यात्म की, अध्यात्म के संदर्भ में कोई कुछ चर्चाएं की, दिल में थोड़ा बहुत भाव जगा तो उन्होंने श्री जी के लिए एक गुलाब जल अथवा गुलाब के सुगंधित इत्र का शीशा भेंट किया। और ये सब इसलिए क्योंकि केवल ऊपरी पहचान थी। जिनको ऊपरी पहचान होती हो वो केवल ऊपरी चीजें भेंट करते हैं। ऊपरी चीजों का मतलब किसी न किसी वस्तु में वो सीमित रहते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि जो किसी प्रकार की वस्तु भेंट करते उनको केवल ऊपरी पहचान होती है, पर इस बात को आप पूरी तरह से समझें, आधे अधूरे रूप में न लें। जिनको अंदरूनी पहचान होती है, आत्मस्वरूप की पहचान होती है, वे अपना समर्पण करते हैं, अपने अंतस का समर्पण करते हैं, और अंतस में भी सबसे पहले अहंकार का समर्पण करते हैं। अहंकार समर्पित हो गया तो बाकी सब उसमें आ जाता है।
और एक बार अहंकार समर्पित कर दिया, फिर तो अपना कुछ बचा ही नहीं। फिर क्या होगा, तेरा तुझको सौंपते क्या लागत है मोर, फिर तो सब कुछ उसी का है। पर जिनको केवल बाहरी पहचान होती है वो बाहरी चीजें ही देते रहते हैं कुछ समय तक, उसके बाद क्योंकि पहचान तो है नहीं, उससे आगे बढ़ नहीं पाते। तो अनूपशहर के चौधरी ने भी इस तरह से बाहरी स्वरूप की पहचान से इत्र भेंट की। कुछ दिन तक वहां रहकर, अनूप शहर में रहकर पुनः श्री जी दिल्ली पधारे और शाहगंज नाम के मोहल्ले में सुंदर साथ के साथ ठहरे। अब दिल्ली में जो सुंदर साथ रह रहे थे, क्योंकि श्री जी तो छोड़ने के लिए गए थे ना, दिल्ली में जो सुंदर साथ रह रहे थे और जो दिल्ली के ही स्थायी निवासी थे, जैसे चंचल दास, गंगाराम, दयाराम, बनारसी, शेख बदल इत्यादि, अब वे सब आकर के श्री जी से मिले और सबने आपस में बैठकर विचार विमर्श किया कि औरंगजेब की जागनी कैसे हो, उस तक संदेश कैसे दिया जाए। और वहीं रहकर बिहारी जी को भी एक पत्र लिखकर भेजा गया। एक व्यक्ति को उन्होंने भेजा। सोचिए, ये श्री जी की महानता है। वैसे तो उनकी महानता के विषय में भी बात करने के लिए हमारे पास शब्द नहीं है, पर प्रसंगवश कुछ न कुछ तो कहना ही पड़ेगा। ये कहेंगे कि नहीं, उनकी महानता के विषय में हम कुछ बोल ही नहीं सकते, इतना कहकर मौन भी नहीं हो सकते। ये उनकी महानता है कि जिन बिहारी जी ने कदम कदम पर जागनी के मार्ग को बाधित किया, जिनकी चुगली से ऐसी ऐसी नौबत आई कि हम जैसे सुंदर साथ उसको सहन करने की कल्पना भी नहीं कर सकते। चाहे आप खंबालिया के राजा को उकसाने का प्रसंग देख लीजिए, चाहे पहले सदगुरु महाराज के द्वारा प्रणाम स्वीकार न किए जाने का प्रसंग देखिए, या फिर मिहिर राज जी के साथ में दो भाइयों के नजरबंद होने का प्रसंग देख लीजिए। ये सब बिहारी जी की ही कारनामे की वजह से हुई। लेकिन फिर भी श्री जी ने अपना कर्तव्य निभाया, अपनी तरफ से संबंध कभी भी उन्होंने नहीं तोड़ा। हमेशा ये प्रयास करते रहे कि बिहारी जी किसी तरह से यदि जुड़ जाएं तो जागनी में और सेवा हो और बल मिले, इसलिए उन्होंने पत्र लिख करके भिजवाया। और फिर शाहगंज के मोहल्ले से चलकर लाल दरवाजे में पहुंचे और सुंदर साथ के साथ बैठ करके विचार विमर्श किया गया कि औरंगजेब तक संदेश कैसे पहुंचाया जाए।
अब इसी विचार विमर्श के क्रम में आशाजीत वकील का नाम सामने आया, क्योंकि वो पहले भी मिल चुके थे, पहले भी मुलाकात हुई थी उनकी। अब चूंकि वो वकील हैं तो सुंदर साथ ने सोचा कि राज दरबार में आना जाना होगा, इनके माध्यम से यदि हम प्रयास करें तो हो सकता है कि हम सफल हो सकते हैं, क्योंकि अब तक कोई दूसरा तरीका नहीं मिला था, इसलिए आशाजीत वकील को बुलाया गया। और फिर आशाजीत को वे वचन सुनाए गए जिसमें मोहम्मद साहब की महिमा बताई हुई थी, नबी और नारायण की उनको पहचान कराई गई। लेकिन जैसे ही ये बात सुनी, आशाजीत का थोड़ा बहुत जो ईमान बना हुआ था वो डगमगा गया। क्यों? क्योंकि जब हम केवल वेशभूषा भाषा के बंधन में बंध कर देखते हैं तो नबी और नारायण की जब हम बात करेंगे हमें ऐसा लगेगा कि नारायण तो हिंदू धर्म के हैं और नबी मुसलमानों के हैं पैगंबर। अब नबी और नारायण के संदर्भ में बात ऐसी है, जो बात आशाजीत को सुनाई गई कि नारायण की पहुंच कहां तक है? निराकार तक। और नबी की पहुंच कहां तक है? सबे मेराज में, अर्थात दर्शन की रात्रि में निराकार मंडल को पार करके, अक्षर को पार करते हुए परमधाम में मूल मिलावे में जाकर उन्होंने खुदा अल्लाह ताला से नब्बे हजार हरूफों में बात की और उन्होंने इस संसार को एकत्व का संदेश दिया। और नारायण की जब बात करें तो जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि निराकार तक की ही हम बात कर सकते हैं। शब्द की दृष्टि से देखें तो ऐसा लगेगा कि नहीं, इसमें तो मुसलमानों की महिमा है और हिंदुओं को छोटा दिखाया गया है। जबकि जब हम वास्तविकता को देखते हैं तो हमें पता चलेगा कि नबी और नारायण की हकीकत क्या है। अब हुआ क्या, आशाजीत कहने लगा कि हिंदुओं के तरफ की कछु न रही ठौर। इस प्रसंग को सुनकर के तो ऐसा लग रहा है, नबी और नारायण के प्रसंग को सुनकर के ऐसा लग रहा है कि हिंदुओं की तो कोई गरिमा ही नहीं रही, कोई महिमा ही नहीं रही, इनमें तो कछु ना रहा, बड़ा होत है जोर। ऐसा लग रहा है कि हमारे धर्म में, हमारे धर्म के ऊपर, हिंदू धर्म के ऊपर बड़ा जोर जबरदस्ती अथवा अत्याचार हो रहा है, हमारे पास तो कुछ बाकी ही नहीं रह गया, कुछ शेष नहीं रह गया, अब क्या किया जाए। वास्तविकता ये है कि हिंदू धर्म की महिमा जो वाणी में बताई गई है, उसके विषय में जिसने नहीं पढ़ा वही इस बात को उठाता है या इस तरह की बात करता है कि निजानंद संप्रदाय इस्लाम परक है, केवल मुसलमानों की बात करता है, मुहम्मद मुहम्मद और अल्लाह अल्लाह करता है। वाणी में है भी, आप सनंद देखिए, खुलासा देखिए, मारिफत कयामतनामा को देखिए, उर्दू अरबी और फारसी के बहुतायत शब्द आपको मिल जाएंगे, मोहम्मद साहब की बहुत सारी बातें मिल जाएंगी, बहुत सी महिमा वाली बातें मिल जाएंगी। लेकिन वास्तविकता यह है कि हिंदू धर्म की जो महिमा है उसको कम करने का काम तथाकथित हिंदुओं ने ही किया है। कैसे किया? ऋग्वेद का कथन है, न त्वावाम अन्यो दिव्यो न पार्थिवो न जातो न जनिष्यते। कहते हैं हे परमात्मा, आपके जैसा दूसरा न कोई हुआ था, न है और न भविष्य में होगा। ये ऋग्वेद का कथन है। उपनिषद कहते हैं एकम एव अद्वितीयम। परमात्मा कितने हैं? एक ही है, दूसरा नहीं है। वेदों का क्या कथन है? न द्वितीयो न तृतीयो चतुर्थो नापि उच्यते, न पंचमो न षष्ठो सप्तम्यापि न उच्यते, न अष्टमो न नवमो दशम्यापि न उच्यते। परमात्मा दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस नहीं है, वह तो एकमात्र है। आज हिंदू समाज में नब्बे प्रतिशत से अधिक लोग ऐसे होंगे जिनको वेदों के विषय में पता ही नहीं है, उपनिषदों के विषय में कोई जानकारी नहीं है। कई लोग तो ऐसे हैं जिनको चार वेदों का नाम भी नहीं पता होगा, और कुछ लोग तो ऐसे होंगे जिनको ये भी नहीं पता होगा कि वेद चार हैं। ये हिंदू धर्म की विडंबना है। और जो वेद तथा उपनिषदों से विमुख हो गए, केवल पौराणिक कहानियों को सुना या फिर टीवी सीरियल इत्यादि में देखा, तो वे क्या समझते हैं? वे हनुमान जी को वानर के रूप में देखेंगे, फिर भी उनकी पूजा करेंगे, गणेश जी की पूजा करेंगे, कोई शालिग्राम की पूजा कर रहा है, कोई शिवलिंग पर दूध चढ़ा रहा है, कोई किसी वृक्ष की पूजा कर रहा है, कोई किसी नदी की पूजा कर रहा है, जबकि परमात्मा तो एक है। अब कोई शालिग्राम की, कोई शिवलिंग की, कोई नवग्रहों की पूजा कर रहा है, वो भी काल्पनिक नवग्रह। आप बताइए, नवग्रह में राहु, केतु, चंद्रमा, सूर्य आदि का नाम लिया जाता है। सूर्य ग्रह है, कोई भी सूर्य को ग्रह नहीं कहेगा। चंद्रमा तो पृथ्वी का उपग्रह है, राहु और केतु का तो नाम इनमें भी नहीं आता है, तो नौ ग्रह कैसे हो गए? और इनकी पूजा क्यों? ये तो जड़ है। तो जो इस तरह की पूजा कर रहा है, ऐसी स्थिति में हिंदू धर्म की गरिमा को किसने कलंकित किया? स्वयं हिंदुओं ने। वाणी तो क्या कहती है? त्रैलोकी मेरे उत्तम खंड भरत को, तामे उत्तम हिंदू धर्म। ये नहीं दिखाई पड़ रहा है लोगों को। वाणी कहती है कि त्रैलोकी में, तीनों लोकों में भरत खंड सर्वश्रेष्ठ है और इसमें हिंदू धर्म सर्वश्रेष्ठ है। लेकिन फिर भी हमें कहा जाता है कि निजानंद संप्रदाय इस्लाम परक है। वाणी क्या कहती है? वेद आया देवन पर, असुरन पर कुरान। वेदों का आगमन देवों पर हुआ है और असुरों के लिए कुरान का आगमन हुआ है। कयामतनामा की वाणी कहती है, कृपा हिंदुओं पर हुई अति घनी, जित आखिर को आए धनी। हिंदुओं पर बड़ी कृपा है कि हिंदुओं में ही अंतिम समय में परब्रह्म आए। तो इस बात को लोगों ने नहीं देखा, केवल शब्द को देखा, भाषा को देखा। और भाषा को देख करके ही हम ये नहीं समझ पाए कि यहाँ जिनको नबी कहा जा रहा है वे तो अक्षर की सुरता है, जिस अक्षर के विषय में गीता में कहा कूटस्थो अक्षर उच्यते, ये वही अक्षर हैं, केवल शब्द का अंतर है, भाषा का अंतर है। यदि भाषा भेद हटा दिया जाए और हमें नबी और नारायण की जगह पर क्षर और अक्षर की बात की जाए तो हमें कोई आपत्ति नहीं होती। लेकिन हमने क्या देखा कि नहीं, ये तो नबी कह रहे हैं मोहम्मद साहब को और नारायण हमारे उपास्य हैं। वास्तव में नारायण हमारे उपास्य कैसे हुए? नारायण तो क्षर है ना, क्षर से परे अक्षर है, अक्षर से परे अक्षरातीत है, और हम सब के एकमात्र उपास्य वो अक्षरातीत होने चाहिए। तो ये पहचान न होने के कारण वास्तव में हिंदुओं का उपहास हो रहा है। आज हर जगह पर हिंदू इसलिए बटा हुआ है क्योंकि एक परमात्मा की पहचान किसी को भी नहीं है। कोई शिवजी की भक्ति कर रहा है, कोई विष्णु भगवान की कर रहा है, कोई हनुमान की, कोई गणेश जी की, कोई किसी देवी की, और कोई इन सब से अलग नए नए देवी देवता बना रहे हैं। आज मार्केट में जाएंगे तो इतने नए नए देवता हैं कि 25-30 साल पहले किसी ने नाम भी नहीं सुना होगा। एक संतोषी माता करके कोई नाम है, कहाँ है, कौन से पुराण में नाम है बताइए? टीवी सीरियल आया, मैं तो आरती उतारू रे संतोषी माता की, और लोग शुरू हो गए आरती उतारना। आज से 10-15 साल 20 साल पहले तक शनिदेव के विषय में बहुत कम लोग जानते होंगे, और टेलीविजन वालों ने सीरियल बना दिया, शनिदेव की मार्केट चल पड़ी। आप गुजरात की तरफ चले जाएंगे, आई श्री खोडियार, आई कहते हैं माता को, खोडियार माता, महाराष्ट्र की तरफ चले जाएंगे तुलजा भवानी, मेलड़ी माँ, ये सब क्या है? ऐसी ऐसी माताएं हैं जिनका पुराणों तक में कोई वर्णन नहीं है। वेदों में तो किसी भी माता का वर्णन नहीं है, किसी देवता का वर्णन नहीं है, पुराणों में भी जिनका वर्णन नहीं है, ऐसे ऐसे नए नए देवी नए नए देवता मार्केट में निकाले जा रहे हैं। और फिर लोग कहते हैं कि हिंदू धर्म बदनाम हो रहा है। बदनाम इसीलिए तो हो रहा है। हमारा धर्म था पुरुषः स परः पार्थ भक्त्या लभ्या तो अनन्य, अनन्य प्रेम लक्षणा भक्ति। लेकिन हमने क्या किया, अनन्य को छोड़ करके अनेक की उपासना करने लगे। अब सतपथ ब्राह्मण का एक कथन है कि यो अन्य देवताम उपासते स न वेद यथा पशुभिरेव देवानाम। जो एक परमात्मा को छोड़कर अनेक की उपासना करता है वह मनुष्य नहीं, विद्वानों के बीच में पशु के समान है। तो हिंदू धर्म की बदनामी कौन कर रहा है? स्वयं हिंदू। जो वेदों के विमुख होगा, जो उपनिषदों के विरुद्ध जाएगा, जो दर्शन शास्त्रों के विपरीत काम करेगा, उनकी बदनामी करने के लिए बाहर से किसी व्यक्ति को बुलाने की आवश्यकता नहीं है। हिंदू क्या करते हैं, जैसे गणेश चतुर्थी जब आती है, घर पे मिट्टी और पुराल के गणपति पधराए जाते हैं, बनाए जाते हैं, और फिर लगभग नौ दिनों तक पूजा करने के बाद नदी में ले जाकर के उनको डुबो दिया जाता है। अब जो डुबोते हैं तो वो तो चिथड़े चिथड़े हो जाते हैं बेचारे, क्योंकि मिट्टी जो है वो गल जाती है, पुराली सब ऐसे ही हो जाते हैं। अच्छा, यही काम यदि कोई दूसरा आकर के करे, कोई मुस्लिम आप जिनको आराध्य मान रहे हैं उन देवी देवताओं को नदी में डुबो दे तो आप क्या करेंगे? हथियार उठा लेंगे, लेकिन आप खुद वो डुबो रहे हैं। आप गुजरात चले जाइए, महाराष्ट्र चले जाइए, गणेश चतुर्थी में ऐसा ही होता है। आप बंगाल की तरफ चले जाइए तो वहाँ नवरात्रि में दुर्गा की पूजा होती है और नौ दिनों तक पूजा करने के बाद दुर्गा को भी ऐसे ही किया जाता है। तो ये आप स्वयं अपनी देवी देवताओं की हंसी उड़ाते हैं, उपहास करते हैं। जो हनुमान इतने प्रकांड विद्वान थे, वानर जाति के मनुष्य थे, वानर मतलब बंदर नहीं है। हमने कभी न व्याकरण की तरफ ध्यान दिया, न कभी वाल्मीकि रामायण खोल के देखा, केवल टीवी सीरियल को देख करके हमने हनुमान जी की पूंछ बना दी। और फिर जब दूसरा व्यक्ति पूछता है कि तुम तो बंदरों की पूजा करते हो, तुम्हें बुरा लगता है। जब तुम बंदर की पूजा करते हो और कोई कहे, कोई कह रहा है कि तुम बंदर की पूजा करते हो, फिर बुरा क्यों मान रहे हो? हम या तो मान लो कि वो बंदर हैं, या फिर सत्य को देखो, जानो, पढ़ो, समझो।
इस तरह से हिंदुओं की इज्जत जा रही है अलग अलग स्थानों पर। जो हिंदू यदि वेदों को पढ़े, उपनिषदों को पढ़े, दर्शन को देखे, दर्शन को पढ़े, गीता को भी देख ले और इतने शास्त्रों का अध्ययन करके यदि एक परमात्मा को पकड़े तो बाहर का कोई भी व्यक्ति आपके मत का, आपकी मान्यता का मजाक नहीं उड़ा सकता है। आज वैसे देखा जाए तो तत्व ज्ञान की दृष्टि से हिंदू धर्म से श्रेष्ठ कोई मत है ही नहीं। वैसे तो धर्म एक ही है जिसको मैं सनातन मत कहूँगा, हिंदू भी मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि आप चारों वेदों में, ग्यारह उपनिषद में, छह दर्शन में या किसी भी पुराण में हिंदू शब्द नहीं दिखा सकते। हिंदू शब्द संस्कृत भाषा का है ही नहीं, तो इसको मैं सनातन मत कहूँगा। सनातन मत अथवा वैदिक मत, इससे श्रेष्ठ कोई भी मत नहीं है। इस मत में न केवल आत्म तत्व की बात की है, न केवल अध्यात्म विज्ञान की बात की है, जबकि भौतिक विज्ञान की भी सारी बातें, सारे सिद्धांत इसमें दिए हुए हैं। दुनिया में ऐसा कोई भी सिद्धांत अच्छा नहीं है जो पहले से ही वेद दर्शन उपनिषदों में न हो। हर बात यहाँ पे मिल जाएगी। बाकी सबने तो कहीं ना कहीं नकल किया हुआ है। तो हिंदू मत अथवा जिसको हम सनातन कहते हैं वास्तव में वह सर्वश्रेष्ठ है, पर उसकी बदनामी हिंदू ही कर रहा है। तो यहाँ आशाजीत वकील भी उन्हीं पौराणिक हिंदुओं में से एक था जिसको नारायण से परे का कोई ज्ञान ही नहीं था और भाषा के भेद में वह फंसा हुआ था, इसलिए उसने कहा कि अब तो हिंदुओं की कोई इज्जत ही नहीं रह गई। आगे कहता है, मैं देखत हूँ तुमको बिना सिर के आदमी, मैं देखत हूँ तुमको बिना सिर के आदमी, कानों तो सुने हते तुमको देखे इन जिमी। मैंने कानों से तो सुना था कि बिना सिर के आदमी भी होते हैं, पर आज तक कभी देखा नहीं था। आज देख लिया कि आप लोग बिना सिर के हैं। बिना सिर के होने का क्या तात्पर्य है? सिर वैसे अहंकार का भी प्रतीक है, बुद्धि का भी प्रतीक है। यहां पर बिना सिर का कहने का तात्पर्य है, जैसे एक कहावत कही जाती है ना कि हम तो सिर पर कफन बांध के आए, इसका मतलब क्या है? मृत्यु से अब हमें डर नहीं है, हम मरने के लिए तैयार हैं। तो यहाँ बिना सिर के आदमी कहने का तात्पर्य भी यही है कि आप लोगों को मरने का बिल्कुल भी डर नहीं है। ऐसा क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि आशाजीत वकील को ये लग रहा है ना कि ये हिंदू तन में है, हिंदू तन में होकर जब ये नारायण से बड़ा नबी को बता रहे हैं तो हिंदू भी उनके दुश्मन हो जाएंगे, और हिंदू होते हुए ये कुरान की बात कर रहे हैं तो मुसलमान भी इनके दुश्मन हो जाएंगे। और ऐसा होने के बावजूद भी ये लोग मरने से नहीं डर रहे हैं, तो ये बिना सिर के व्यक्ति हैं। तो कहता है कि अमल औरंगजेब का और शरीयत का अमल, तीन सौ तुम लड़त हो इत मोहे ना पड़े कल। आशाजीत कह रहा है कि एक तो औरंगजेब का साम्राज्य है, औरंगजेब की बादशाहत चल रही है, और ऊपर से वह कट्टर शरीयती मुसलमान है। आपको शायद पता है अथवा नहीं, लेकिन औरंगजेब का जो इतिहास है वो बहुत ही क्रूर रहा है। शाहजहां का वो पुत्र है, उसके तीन भाई और हैं जिनका नाम इतिहास में प्रसिद्धि से लिया जाता है। वैसे उनके अलावा भी कोई हो तो मैं नहीं जानता, पर चार भाइयों का वर्णन आता है जिनमें सबसे बड़ा दारा शिकोह है, फिर मुराद, औरंगजेब और सुजा, ये चार भाई हैं कुल मिलाकर। शाहजहां ने दारा शिकोह को अपने पास रखा था दिल्ली में, सुजा को बंगाल की सूबेदारी दी थी और मुराद को पंजाब की। औरंगजेब को दक्षिण भेज रखा था, दक्षिण में मराठाओं का दमन करने के लिए। बंगाल में भी ऐसी कोई खास स्थिति नहीं थी, पंजाब में भी इतना कोई विरोध नहीं था उस समय तक जब औरंगजेब राजा बना। गुरु गोविंद सिंह जी का जो विद्रोह है वो उसके बाद शुरू हुआ है। सबसे अधिक कठोर परिश्रम किया है औरंगजेब ने, क्योंकि मराठाओं के सामने युद्ध करना, मराठाओं में जिन, जिन्होंने मराठाओं का नेतृत्व किया छत्रपति शिवाजी, उनको इतिहास के सर्वश्रेष्ठ राजनीतिज्ञों में माना जाता है। सर्वश्रेष्ठ राजनेता वैसे कृष्ण कहे जाते हैं राजनीतिज्ञ, उसके बाद चाणक्य और फिर शिवाजी का नाम लिया जाता है। इतने कुशल थे और ऐसे कुशल राजनेता के सामने जाकर उनके विद्रोह को दमन करने का प्रयास करना, तो जो शत्रु जितना प्रबल होता है आपको भी उतनी ही सावधानी रखनी पड़ती है। तो दक्षिण में रहते हुए औरंगजेब कुटिलता सारी सीख गया और बचपन से ही औरंगजेब को उसके गुरुओं ने, काजी मौलवियों ने इतना दिमाग में भर रखा था कि उसकी वजह से वह पूरी तरह से कट्टर हुआ था। दारा शिकोह थोड़े खुले विचारों वाला व्यक्ति था। उपनिषदों का वह फारसी में अनुवाद करा रहा था तो उपनिषद भी वो पढ़ता था। हिंदुओं से उसको लगाव था।
अब मुसलमानों ने सोचा, जितने काजी वगैरह थे उन्होंने सोचा कि यदि दारा शिकोह सत्ता में बैठा तो शरीयत का साम्राज्य खतरे में पड़ जाएगा, क्योंकि ये तो हिंदूवादी है, हिंदुओं के प्रति ये सरल भावना रखता है। इसलिए वे बचपन से ही औरंगजेब को उकसाते थे कि यदि खुदा का, खुदा की बादशाहत रखनी है, इस्लाम को खतरे से बचाना है, तो तुम्हें बादशाह बनना ज़रूरी है। अंदर ही अंदर ये सब कान में भर रहे थे। औरंगजेब भी तैयार हो रहा था और शाहजहां के पक्षपातपूर्ण व्यवहार से औरंगजेब खुन्नस खाए बैठा था। अब उसने क्या किया कि सूजा और मुराद दोनों को अपने पक्ष में मिला लिया, ये कहते हुए कि पिताजी तो दारा शिकोह को ही चाहते हैं, तुम्हारी हमारी कोई पूछ ही नहीं है, कोई कीमत ही नहीं है, उसको अपने पास बैठा बैठाया हुआ है, दिल्ली में ही रखा हुआ है और हमको मरने के लिए अलग-अलग जगह पे भेज दिया है। इस तरह से उसने उकसाना शुरू किया और कहा कि तुम दोनों मेरी मदद करो, मैं दारा शिकोह के खिलाफ बगावत करने जा रहा हूँ, शाहजहां के खिलाफ बगावत करने जा रहा हूँ, तुम दोनों मेरा साथ दो। दोनों भाइयों को अपने पक्ष में मिला, मिला लिया। अब बंगाल और पंजाब दोनों की फौज हो गई औरंगजेब के साथ। लेकिन अब भी दिल्ली की संयुक्त सेना के सामने इनकी फौज कम पड़ रही थी, क्योंकि दिल्ली के साथ में शाहजहां के साथ में कुछ हिंदू राजा भी मिले हुए थे। अब औरंगजेब ने क्या किया कि एक कुटिल चाल चली, भ्रामक चिट्ठियां लिख करके हिंदू राजाओं की छावनी में पहुंचा दिया शाहजहां के नाम से। और उसमें क्या लिखा था, शाहजहां के नाम से ये चिट्ठियां लिखवाई गई अपने सेनापति के नाम। सेनापतियों को उसमें लिखा गया है कि अभी हिंदू राजाओं से मदद ले लेनी है और ज़रूरत मौका पाने पे इनको भी ख़त्म कर देना है और इनका राज्य भी हड़प लेना है। लिखवाया औरंगजेब ने, और नाम उसमें जो मुहर है वो शाहजहां की है, और उसमें औरंगजेब की खुद की सगी बहन थी जो शामिल थी, औरंगजेब को गादी पर बैठाना चाहती थी, तो वो पित, अपने पिताजी की मुहर छिपा करके लेके आती है। अब इससे क्या हो गया, हिंदुओं में ही जो हिंदू राजा थे शाहजहां की मदद करना चाहते थे वो विरुद्ध खिलाफ में हो गए। इसके बाद भी औरंगजेब की सेना कमजोर पड़ रही थी, पर क्या हुआ, शाहजहां को कभी युद्ध का दारा शिकोह को कभी युद्ध का अभ्यास नहीं था, जबकि ये तीनों बाहर रह करके जमीनी स्तर पर काम करते हुए, और उसमें भी विशेष रूप से औरंगजेब तो दक्षिण में युद्ध करता था, उसको पता था कि जो मुखिया है उसको कभी भी सामने नहीं आना चाहिए। दारा शिकोह जोश में आ गया, हाथी पर बैठ करके आगे आया। औरंगजेब की सेना के किसी तीरंदाज ने उसको तीर मारा और गिरा दिया। हाथी पर से वो नीचे गिर गया, अभी मरा नहीं था, पर जैसे ही दारा शिकोह हाथी से नीचे गिरा, सेना में भगदड़ मच गई कि दारा शिकोह तो मारा गया। अब भगदड़ मचने के बाद जितनी सेना मिली, औरंगजेब की फौज ने सबका सफाया कर दिया पूरी क्रूरता के साथ में। दारा शिकोह को पकड़ करके औरंगजेब के सामने पेश किया गया। उसने क्या किया, दारा शिकोह को जंजीरों के साथ बंधवा करके, हाथी के पैरों में बंधवा कर पूरी दिल्ली का चक्कर लगवाया। उसके बाद उसका सिर कटवा करके उसके पिता के सामने पेश किया गया। और फिर बाद में दुनिया के सामने उदाहरण बनाने के लिए उसने भाले की नोक पर रख करके चौक चौराहे पे टांग दिया कि सब डरे औरंगजेब से। इतना क्रूर था। मैं केवल उसकी क्रूरता की कहानी बता रहा हूं। और ये ऐसा नहीं कि उसने दारा शिकोह को मारा, बाद में उसने सुजा को भी मरवाया, मुराद को भी मरवाया, शाहजहां को जेल में डाल दिया, और ऐसे जेल में डाला जहां केवल एक छोटी सी खिड़की थी और वो खिड़की दिखती थी ताजमहल की तरफ। और बार-बार उसको मानसिक रूप से यातना दी जाती थी कि तुमने ये जो सारा खर्च किया है इस पर, कब्र पर, क्योंकि वो कट्टर मुसलमान ना, कब्र के भी खिलाफ था वो। तो उसने कहा तुमने जो सारा खर्च किया है इसको बनाने के पीछे राज्य का खर्च किया, अब देखो इसी की सुंदरता देखते रहो। और कुछ समय के बाद उसने सोचा कि यदि शाहजहां जीवित रहे तो कोई ना कोई बगावत कर सकता है शाहजहां का नाम लेकर के कि वो जीवित रहते हुए ये गादी पर कैसे बैठ सकता है। तो उसने पिता के पास जाकर के कहा कि अब्बा जान, मुझे बड़ा पछतावा हो रहा है कि मैंने आपके साथ ऐसा किया, मैंने बहुत ज़्यादती की, मैं आपकी खिदमत करना चाहता हूँ, सेवा करना चाहता हूँ। जेल में बैठे बैठे आपके शरीर में दर्द हो रहा होगा, आपके बदन में दुख रहा होगा, मैं आपकी मालिश करवाना चाहता हूँ। अब उसने क्या किया, जहर वाले तेल से शाहजहां की मालिश करवा दी। उस जहर की जलन से तड़प तड़प करके शाहजहां मरा। अब ऐसा क्रूर व्यक्ति जो अपने बाप को नहीं बख्श रहा है, जो अपने भाइयों को नहीं बख्श रहा है, जिससे खतरा होता है उसको मरवा देता है, और ऐसे क्रूर व्यक्ति के सामने शरीयत में बात करना, हिंदू होकर के कुरान की बात करना, जो सुबह सुबह यदि किसी हिंदू का मुंह देखे तो उसको मरवा देता था, तो आशाजीत वकील को लग रहा है कि ये बिना सिर के व्यक्ति ही ऐसा कर सकते हैं जिनको मरने से कोई भी डर न हो। अब आशाजीत जब ऐसी बात करने लगा तो श्री जी ने सोचा कि ये तो मोरल डाउन कर रहा है, उत्साह बढ़ाने के नाम पर और उल्टा कम कर रहा है। तो आशाजीत की नकारात्मक मानसिकता को देखते हुए उसका साथ छोड़ दिया और अब आपस में विचार करने लगे, सोचने लगे कि औरंगजेब का नजदीकी कौन होगा ऐसा, कोई तो ऐसा नजदीकी व्यक्ति होगा जिससे हम औरंगजेब तक पहुंच सकें। ऐसा विचार करते हुए कुछ सुंदर साथ शेख सलेमान से मिले। शेख सलेमान औरंगजेब के दरबार में उस पद पर था कि यदि किसी को भी औरंगजेब से मिलना हो तो पहले इससे मिलने की ज़रूरत पड़ती थी। कोई संदेश औरंगजेब तक पहुंचाना हो तो शेख सलेमान के माध्यम से पहुंचाना पड़ता था। एक तरह से देखा जाए तो आज के हिसाब से सेक्रेटरी समझ सकते हैं, सचिव। और जो पहले भी श्री जी से दो बार मिल चुका था। अब जैसे ही सुंदर साथ मिले तो शेख सलेमान के मन में ये आया कि मैंने सुना है फ़कीरों के पास में कोई कीमिया होता है। कीमिया के दो मतलब होते हैं, एक तो चमत्कार और दूसरा रसायन जो शास्त्र होता है ना उसको कीमियागिरी बोलते हैं। और यहाँ रसिया कीमियागिरी का तात्पर्य ये है कि उसके मन में था कि लोहे से सोना बनाने की जो कला है, यदि मुझे पता चल जाए तो मैं अमीर बन जाऊं। तो क्या हुआ, इन मिलाप श्री राजसो किया था बेरदोए, इनके दिल में कुफर कीमिया मांगे से। उसके मन में तो बेईमानी थी, लालच था, इसलिए वह लोहे से सोना बनाने लोहे से सोना बनाने की कला को जानना चाहता था। तो सुंदर साथ ने शेख सलेमान को समझाया कि देखिए, पास के पहाड़ में एक फकीर रहते हैं और उन्होंने ही हमें आपके पास भेजा है। यदि आप हमारी बात को बादशाह तक पहुंचा देते हैं, औरंगजेब तक हमारा संदेश पहुंचा देते हैं, तो आपकी सारी मनोकामना उस फकीर की कृपा से पूरी हो जाएगी। क्यों? कह रहे हैं कि यदि हमारी बात बादशाह तक पहुंच जाए तो एक दीन सब हो वहीं भागे सबरो विरोध, सबके अंदर का विरोध समाप्त हो जाएगा, दुनिया में एक धर्म की सत्ता स्थापित हो जाएगी। आपस में जो धर्म के नाम पर लड़ रहे हैं, मर मिट रहे हैं, क्रोध कर रहे हैं, ये सब समाप्त हो जाएगा और सौहार्द का वातावरण स्थापित होगा। और जितने तुम्हारे दुश्मन हैं, कहते हैं और सब तुम्हारे दुश्मन आपे होवे जेर, जितने आपके विरोधी हैं वो सब आपके सामने जेर हो जाएंगे, अर्थात नतमस्तक हो जाएंगे। और तुम्हारा सिर, क्योंकि तुमने इतना बड़ा काम करने में सहायता प्रदान की है, तो तुम्हारा सिर सुमेरु पर्वत के समान ऊंचा हो जाएगा। और जब इतना होगा, तुम्हारा सम्मान इतना अधिक होगा, तो तुम एक चमत्कार की इच्छा करते हो, लेकिन ऐसी अवस्था में तो जितने चमत्कार करने वाले कीमियागर होंगे, जो लोहे से सोना बनाने की कला जानते हैं, वे भी तुम्हारे अधीन होंगे, वे लोग भी तुम्हारा पांव पकड़ेंगे कि तुम्हारी वजह से इस विश्व में शांति फैली है और इतना बड़ा काम तुम्हें किया है। और ऐसी अवस्था में औरंगजेब का जो डर जनता के मन में है वो डर भी समाप्त हो जाएगा और अल्लाह की खुदा की कृपा से तुम्हें मोहम्मद साहब का भी दीदार हो जाएगा। इसी दुनिया में मोहम्मद साहब का दर्शन होगा। और सुंदर साथ ने लिखित रूप में ये कहा कि यदि आप हमारी बात बादशाह तक पहुंचाने में मदद करते हैं तो ये ये बातें होंगी, इसकी, इसका हम वादा करते हैं। अब शेख सलेमान डर गया ये देख करके। कहते हैं जब ये बात लिख दई तब डरा शेख सलेमान, तब इत की पातशाही कौन करे सुल्तान। अब उसके मन में है कि यदि औरंगजेब बादशाह इतना धार्मिक हो गया, एक फकीर की शरण में चला गया, तो यहाँ की बादशाहत कौन करेगा। तो सुंदर साथ ने शेख सलेमान को जवाब दिया कि देखो, तुम्हारे मन में जो ये डर है कि बादशाह उस फकीर की कदमों में चला जाएगा, सारी बादशाहत सौंप देगा, ऐसा नहीं है। जिन फकीर ने हमें तुम्हारे पास भेजा है उनको तो दुनिया की बादशाहत से कोई मतलब ही नहीं है, उनको तो दीन की बादशाहत चाहिए। दीन मतलब धर्म की बादशाहत चाहिए, और ये बादशाहत खुदा ने उनको पहले से ही बख्शी हुई है, पहले से ही दी हुई है। हकें दई दीन की जाहिर की ना दिखाई। ये जाहिरी बादशाहत लेकर के, इस दुनिया की झूठी बादशाहत लेकर के क्या करेंगे। और जो भी सच्चा फकीर होगा तो उसे कभी भी दुनिया की कोई भी चीज नहीं चाहिए होगी। सो दुनिया मुर्दार की थूक न काड़े हरफ। सच्चा वैरागी, सच्चा फकीर कभी भी दुनिया की तरफ की अर्थात संसारिक चीज़ों की कोई भी कामना नहीं करता है। संसारिक इच्छा के लिए वो एक शब्द भी प्रयोग नहीं करता है। अब ये बात सुन करके शेख सलेमान के मन में और भी डर बैठ गया। कहते हैं ये बात सुन के दहशत भई दिल में, ये बात बड़ी बुजुर्ग क्या मालूम होए मुझसे कि यदि ये बात इतनी बड़ी है, इतनी महिमावान है कि संपूर्ण भारत में, संपूर्ण हिंदुस्तान में जो बादशाहत कर रहा है, ऐसा बादशाह उस फकीर से मिला तो ये हो जाएगा। यदि मेरे से कोई चूक हो गई, मान लीजिए कि ये बात औरंगजेब को पसंद नहीं आई तो क्या होगा, मेरा क्या होगा? ऐसा सोचकर अब शेख सलेमान डर गया। महामती श्री लालदास जी कहते हैं कि श्री महामती कहे, मोमिनो याद करो हजरत, जो लड़ाई तुम करी कायम करने कयामत। कयामत का संदेश देने के लिए जो आपने लड़ाई की है, लड़ाई करने का मतलब यहाँ ज्ञान की लड़ाई हो रही है, विचारों की लड़ाई हो रही है, माया से उस प्रयास के लिए लड़ाई हो रही है, उसको याद कीजिए। अब उसी प्रयास के क्रम में श्री जी ने दो सुंदर साथ को ये आदेश देकर के भेजा कि आप जाइए और किसी मौलवी से पूछ कर आइए कि कुरान में क्या लिखा है, पता चले कि हमारे विषय में कोई संकेत मिलता है कि नहीं। उन्होंने लालदास जी और गोवर्धन जी को भेजा। इसका मतलब ये नहीं कि श्री जी को पता नहीं था और मौलवी से वो कंफर्मेशन कराने गए थे, ऐसा नहीं है। जो कुरान कहलाने वाला है वो अक्षर, वो जब्राइल बैठा है अंदर, जिससे बात हुई नब्बे हजार वो अक्षरातीत बैठा है, अक्षर की सुरता भी बैठी है। तो ऐसा नहीं है कि उनको पता नहीं है, पर इस कार्य में, इस महान कार्य में सुंदर साथ की सेवा की आवश्यकता है। अब सुंदर साथ को श्री जी स्वयं कहेंगे कि देखो कुरान में तो इस तरह से मेरी बातें लिखी हुई है, तो हो सकता है कि लोगों के मन में नकारात्मकता आती कि देखो अपनी ही महिमा कर रहे हैं, अपनी ही महिमा गा रहे हैं। इसलिए उन्होंने सोचा कि कोई मौलवी अगर बता दे या किसी दूसरे से ये बात सुंदर साथ को पता चले तो ही ठीक है। इसलिए उन्होंने लालदास जी और गोवर्धन दास जी को भेजा। गए और अब उनसे कुरान के विषय में थोड़ी बातचीत सुनी। कहते हैं लाल गोवर्धन गए एक मुल्ला पास महजद, बातें सुनत मुल्ला की आपस में भई जिद। अब मुल्ला की बात सुन करके दोनों में आपस में टकराव हो गया, लालदास जी और गोवर्धन दास जी में। क्योंकि कहते हैं लालदास जी को जब ये पहचान हो गई, कहते हैं ये तो हमारे घर की तहकीक भया ईमान, ये तो हमारे घर की बात है, ये तो परमधाम की बात है, अब तो ये निश्चित हो गया। गोवर्धन जी के मन में डर था। उन्होंने कहा कि लालदास जी देखिए बात तो सही है आपकी, पर हम ये बात श्री जी को न ही कहें तो अच्छा है, क्योंकि जैसे ही श्री जी को हम ये बात कहेंगे मरने के लिए तो हमें ही भेजेंगे। लालदास जी सोच रहे हैं कि हम श्री जी से कोई बात कैसे छिपा सकते हैं।
इसलिए दोनों में आपस में विवाद हो गया, झगड़ा हो गया। लालदास जी ने कहा कि नहीं, ये बात तो श्री जी को बतानी ही है। अब गोवर्धन जी सोचते हैं कि यदि लालदास जी ने पहले बता दी, मेरी पोल खुल गई तो मुझे शर्मसार होना पड़ेगा। इसलिए गोवर्धन जी पहले ही भागे भागे गए, छोटे रास्ते से श्री जी के पास पहले पहुंच गए और जाकर के अब उल्टी बात करने लग गए। पहले जो विरोध कर रहे थे वही कहने लगे कि श्री जी साहब, कुरान में तो हमारे ही घर की बात लिखी हुई है। इस तरह से जब बात कर रहे थे, बात करते करते लालदास जी भी पहुंच गए। गोवर्धन जी की बात जैसे ही सुनी तो लालदास जी को थोड़ा बुरा लगा, क्रोध आया। उन्होंने कहा, श्री जी साहब, आप हमारा विश्वास मत करना, हमारे भरोसे जागनी आप करेंगे इस बात का विश्वास मत करना। कहते हैं हमारा इन चटाई पर मन होत कछु और, यहाँ सेती उठ जात है तब चहन न रहे ठोर। जब तक हम आपके सामने चटाई में बैठे रहते हैं तब तक हमारा ईमान आपके प्रति होता है। हम दिखावा करते हैं कि आपके जैसा तो कोई नहीं और हमारे मन में आपके लिए पूरा विश्वास है, आप जैसा कहेंगे वैसा करेंगे। पर यहाँ से आपके सामने से उठते ही हमारा मन दुदला हो जाता है, हमारे मन में दो तरह की बातें आने लगती है, ईमान हमारा डगमगा जाता है, इसलिए हमारा विश्वास मत करना। अब जैसे ही ये बात सुनी गोवर्धन जी को गुस्सा आया कि ये सब आप मुझे ही कह रहे हैं। लालदास जी ने कहा कि मैंने तो आपका नाम ही नहीं लिया। अब जैसे चोर की दाढ़ी में तिनका होता है। अब दोनों की बात देखकर श्री जी ने विचार किया कि जब सुंदर साथ जिनके भरोसे मुझे जागने का कार्य करना है उनमें ही आपस में इस तरह से टकराव है तो इनके भरोसे जागनी कैसे किया जाए। अब श्री जी को जोश आया कि अब मैं इन दोनों की बुद्धि पर कैसे विश्वास करूं, और यहाँ बात दो की है पर ऐसे सुंदर साथ और भी हो सकते हैं। तो जब श्री जी ये चिंतन करने लगे, विचार करने लगे, उनको जोश आया और ऐसे जोश आया कि उनके मुखारविंद के चारों तरफ प्रकाश दिखाई पड़ने लगा। अब सुंदर साथ को लग रहा है कि ऐसा तो हमने आज तक कभी भी नहीं देखा, ऐसा लग रहा है कि श्री जी के मुखारविंद के आगे बिजली चमक रही है। मोह आगे बिजली के चमकत लहरा दई, तब श्री राज के मुख से ये बातें पुकार कही। अब श्री जी ने पुकार करके ये बात कही कि लालदास जी, धर्म ग्रंथों का सारा रहस्य खोलने की शोभा मैं आपको देता हूं और भीम भाई तथा मुकुंद दास को अब मैं उदयपुर भेजता हूं, वो उदयपुर जाकर के जागनी कार्य करें। गोवर्धन भट्ट को कह रहे हैं कि आप सूरत जाओ शेख बदल जी को कह रहे हैं कि मैं आपको हुक्म की शोभा देता हूं, या हुक्म की शक्ति का मतलब कि जागनी के लिए आप अपने मन में जो भी इच्छा करेंगे वो इच्छा पूरी होगी। और मुकुंद दास जी को तारतम ज्ञान खोलने की, वाणी खोलने की शोभा देकर श्री जी ने कहा कि अब आप सब जागनी कीजिए, मुझे कुछ नहीं करना है, अब मैं यहाँ से अनूप शहर जा रहा हूँ मेरे सुंदर साथ के पास। अब क्या हुआ, भागी सारी उलझन कोई न रह्या काम, प्रातः को उठ ले चले अनूप शहर के ठाम। अब सारी उलझन ही खत्म हो गई। उलझन खत्म होने का मतलब, उलझन तो तब तक थी जब तक कि जागनी करने का विचार था मन में, अब कैसे करना है, अब है ही नहीं, अब नहीं करना है, ऐसा उन्होंने सोचकर स्थगित कर दिया कि अभी नहीं करना है। और अगले दिन सुबह ही अनूप शहर के लिए प्रस्थान किया। अब आषाढ़ का महीना था, आषाढ़ मतलब जुलाई का महीना, मूसलाधार बारिश हो रही थी। एक तो श्री जी को जोश चढ़ा है, अब ये प्रसंग भी 1735 के बाद की है, तो मिहिर राज जी के तन की उम्र भी 60 साल से ऊपर की हो चुकी है। अब ऐसे में 60 साल की अवस्था, एक जो जोश आया है उसका भी तो शरीर में रिएक्शन होता है ना। आप में से बहुत सारे लोग हैं साइंस पढ़े हुए हैं, हमारी हर भावना का हमारे शरीर के साथ में रिएक्शन होता है। जैसे जब हमें डर लगता है पेट में दर्द होने लगता है, क्यों? क्योंकि हमारे अंदर ऐसे ही हार्मोन्स स्राव होने लगते हैं। खुशी होती है तो अलग तरह की भावना होती है, जब हमें चिंता होती है तो शरीर में भी उसी तरह का रिएक्शन होता है। इसी तरह से श्री जी को जो जोश आया है उसकी भी प्रतिक्रिया हुई, मौसम की भी और उम्र की भी, सबकी प्रतिक्रिया एक साथ हुई। अब जो सावन भादों का महीना होता है, वैसे भी डाइजेस्टिव सिस्टम उस समय सही ढंग से काम नहीं करता, इसलिए आयुर्वेद में सावन भादों में हल्का खाना खाने की या फिर उपवास रखने की सलाह दी है। सावन के महीने में ज़्यादा से ज़्यादा लोग उपवास रखते हैं ना, इसका कारण ये है। अब श्री जी को अतिसार होने लगा, अतिसार मतलब दस्त होने लगा रास्ते में ही। अब उस समय लालबाई जी साथ में थी, श्री जी की अस्वस्थता को देख करके रोने लगी कि पता नहीं क्या हो गया, एक अनहोनी की आशंका उनके मन में हुई। श्री जी ने कहा कि आपको डरने की आवश्यकता नहीं है, अभी समय नहीं आया है। कहते हैं तब आप दिलासा करी जिन कोई डरो तुम, फिरी न मेरी सूरत तब तुम्हें खबर करो हुक्म। अभी मेरा तन छूटने वाला नहीं है, यदि कोई ऐसी बात होगी तो हम आपको खबर कर देंगे, बता देंगे। और उसी समय राज्य के जोश की शक्ति ने, जब्राइल ने ऐसा जोर किया कि सनंद की वाणी वहां पर अवतरित होने लगी। उतरे कलाम कादर से करो खेल में शोर। अब इस तरह से राज्य की वाणी का अवतरण होना शुरू हो गया, सनंद की वाणी का अवतरण होना शुरू हो गया, जो कि जागनी के ब्रह्मांड में शोर कराने वाले, शोर कराने का मतलब ज्ञान की पहचान, ज्ञान की गूंज इस दुनिया में देने वाली है। अब तौरेत किताब में उतरी सनंद तीस, तौरेत कहा है कलश को, ठीक है। तो कलश ग्रंथ के जो बारह प्रकरण है, जब आप सनंद पढ़ते हैं तो कलश के बारह प्रकरण उसमें वैसे के वैसे ही है, कुछ शब्द फर्क है। जैसे सुहागिनियों के लक्षण को सुहागिन के जगह पर मोमिन शब्द का प्रयोग किया है, ठीक है, ऐसे ही कुछ कुछ शब्दों का फर्क है। तो उन बारह प्रकरणों के साथ में कुरान के तीस सिपारे हैं, तीस सिपारों का भाव और तीस प्रकरण में व्यक्त करके सनंद की वाणी अवतरित हुई, जिसमें कलश और कुरान दोनों का ज्ञान था, जिसमें सब खबर कुरान की हके करी बख्शिश। धामधनी अक्षरातीत श्रीराज जी ने हम सब सुंदर साथ पर बख्शिश करके, मेहर करके यह सनंद की वाणी दी। और सुंदर साथ ने उसको पढ़कर विचार किया कि ए बानी सुन के पीछा ना हटे मोमिन, जो भी सच्ची ब्रह्म सृष्टि होगी वो इस वाणी को सुन करके धनी पर ईमान लाने की राह में कभी भी पीछे नहीं हटेगी। और कहते हैं इन मजल ऐसा हुआ सब कारज भय सिद्ध, अपने निज वतन की आई जागृत बुद्ध। अब इस मजल में अर्थात अनूप शहर नामक स्थान में राज्य ने इस तरह से हमारा कार्य सिद्ध कर दिया कि औरंगजेब को संदेश पहुंचाना है तो कैसे पहुंचाना है। अब तक तो हमें किसी दूसरे मौलवी पर निर्भर होना पड़ता था कि कोई कुरान का अनुवाद कर दे, फिर हम सुने, पूछें, फिर पता करें। अब तो पूरे कुरान का भाव ही सनंद ग्रंथ में व्यक्त कर दिया। सनंद का अर्थ होता है यथार्थ ज्ञान अथवा वास्तविकता। कुरान की वास्तविकता को इसमें वर्णन किया। कहते हैं अपने निज वतन की आई जागृत बुद्ध, परम धाम की जागृत बुद्धि का प्रकाश जिसमें हमारे परम धाम की वाणी अवतरित हुई। कहते हैं अब ए बानी सुन के कोई न फिरे ईमान। इस सनंद की वाणी को यदि कोई भी सुंदर साथ सुनेगा तो किसी का भी ईमान नहीं हिल सकता। सबको विश्वास होगा कि जब कुरान में हमारी ही बात लिखी हुई है तो हम फिर क्यों डरें। जब पहुंचे सकुमार को टूक टूक होवे सुल्तान। और सुंदर साथ ने इस बात का विश्वास किया कि यदि औरंगजेब तक हम इस वाणी को पहुंचाने में सफल रहे तो वह सुल्तान औरंगजेब भी इस वाणी को सुनकर समर्पित होगा। टुक टुक होने का मतलब वाणी पर समर्पित होगा, धर्म पर समर्पित होगा। अब सनंद वाणी के अवतरण होने के पश्चात किस तरह से उसे औरंगजेब तक पहुंचाने के लिए प्रयास किया जाता है।
किस तरह से कयामत के अलग-अलग निशानियों को पत्र के रूप में लिख करके तैयार किया जाता है, कयामत के सात निशान जो हैं वो कौन-कौन से हैं, और फिर औरंगजेब के जो पांच दरबारी हैं उनके माध्यम से औरंगजेब तक पहुंचने का प्रयास कैसे किया जाता है, और जब सारे प्रयास असफल होते हैं तो फिर बारह सुंदर साथ किस तरह से मुसलमानों का वेश बदलकर औरंगजेब के दरबार में जाते हैं और उसकी जागनी के लिए प्रयास करते हैं, ये सारी बीतक सुनेंगे हम कल तथा आगामी दिनों की चर्चा में। अब समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए। अब ए बानी सुन के कोई न फिरे ईमान, जब पहुँचे सकुमार को टुक टुक होवे सुल्तान, टुक टुक होवे सुल्तान। बोलो श्री प्राणनाथ, बोलो श्री सदगुरु महाराज। प्रणाम।